नमस्कार, आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने इस official YouTube channel SSG Gurukul पर। तो साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? लगातार कॉल पे कॉल आती चली जा रही है कि सर मंडी सचिव का बैच आप क्यों नहीं लॉन्च कर रहे हैं। बच्चे पेट का कट ऑफ आ जाने दीजिए, इसके बाद ही मैं मंडी सचिव का बैच लॉन्च करूंगा, है ना। परेशान मत होइए, आपका सिलेबस है ना आपकी EXAM DATE से पहले ही कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि EXAM DATE की तो माशाअल्लाह आप जानते हैं कि कब आती है, है ना। तो आप लोगों का पेट का कट ऑफ भी आ गया है, फॉरेस्ट गार्ड वाले विद्यार्थियों के लिए मैं वीडियो बना रहा हूं, है ना। तो इसमें आपका पेट का कट ऑफ भी आ गया है, जो विद्यार्थी पास हो गए हैं उनको बहुत बहुत बधाई। अब उनकी मुख्य परीक्षा की बारी है, लगा देना है जान, और उस इस प्रकार से फोटो आपकी लगानी होगी हम लोगों को, है ना। तो ये आप हमारे बन जाएंगे एसेट्स। तो इस प्रकार से एसेट्स की दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस प्रकार से बहुत सारे एसेट्स आपको देखने को मिलेंगे हमारे यहाँ पर, ठीक है ना। तो चलिए, ये सब चलता रहेगा, ये सब लगाते रहेंगे। तो यहां पर आते हैं भाई, लेकिन अगली फोटो आपकी होनी चाहिए यहां पर, ये हमसे वादा करना है आपको। चलिए, तो वन दरोगा में भारी मात्रा में सिलेक्शन, ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी, आज तो ग्राम पंचायत अधिकारी का नियुक्ति पत्र वितरण समारोह है, है ना, लखनऊ में ही। तो आपको भी नियुक्ति पत्र जरूर मिलेगा, आप हमारे साथ जुड़ चुके हैं तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो EXAM DATE क्या है, लगभग लगभग आप जानते हैं कल आपका धरना है, है ना। तो कल धरने में पॉजिटिविटी बहुत सारी आएगी, ज्यादा मात्रा में लोग जा रहे हैं, आप भी जरूर जाइए, है ना। और अपने लिए नहीं लड़ेंगे तो किसके लिए लड़ेंगे भाई, ठीक है। तो परीक्षा तिथि आप मान के चलिए सबसे पहले ग्राम पंचायत अधिकारी और इसके बाद फॉरेस्ट गार्ड का ही पेपर होगा। तो लगभग लगभग मान के चलिए आपके पास चार महीने होंगे। अगर मैं दिसंबर, वैसे बात तो की जा रही है कि दिसंबर तक, यानी कि इस वर्ष तक दस परीक्षाएं कराने की बात हो रही है कि यूपी ट्रिपल एस सी इस वर्ष दस परीक्षाएं आयोजित करा लेगा, जो भी पेट दो हजार इक्कीस, बाईस, तेईस जो भी आई हैं उससे, है ना। लेकिन मैं इसको थोड़ा सा और टाल कर चलता हूं कि फरवरी, है ना, मार्च का प्रथम वीक तक अगर देखा जाए तो ये परीक्षा हो जानी चाहिए। तो क्या चार महीने में सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा सर? अगर हम चार महीने मान के चले, तीन महीने मान के चले, तो क्या सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा? अरे भाई बहुत बड़ा सिलेबस है ही काम, आप जानते हो यूपी ट्रिपल एस सी में उत्तर प्रदेश स्पेशल और कंप्यूटर स्पेशल ये आपका सब में कॉमन है, जो आपका कंप्लीट हो चुका होगा, आपने जूनियर असिस्टेंट फॉर्म भरा होगा, उसमें आपने पढ़ लिया होगा, जितने भी फॉर्म आप भर रहे हैं तो यूपी स्पेशल और कंप्यूटर तो आप पढ़ ही ले रहे हैं, है ना। बात करते हैं विषयगत ज्ञान की, जो पचास नंबर का एक्स्ट्रा आ रहा है। तो आप लोगों के लिए फॉरेस्ट गार्ड का मैंने एक बैच प्रारंभ किया था, लेकिन उस समय है ना क्या नहीं आया था, पेट का कट ऑफ नहीं आया था, इसलिए मैंने उस बैच को स्टार्ट नहीं किया था, है ना। लेकिन मैंने उस बैच में कुछ CLASSES ले ली थी, जैसे बायोलॉजी की जो क्लास थी वो कंप्लीट कर दी थी, है ना। उत्तर प्रदेश स्पेशल की तीन से चार क्लास ली थी और कंप्यूटर की जो क्लास थी वो कॉमन थी, तो उसको हमने अपलोड कर दिया था। तो बात होती है सिर्फ विषयगत ज्ञान की, सर वो पचास नंबर जो फॉरेस्ट्री से आने वाले हैं वही उसी की जिम्मेदारी मैं ले रहा हूं पूरी तरीके से कि परेशान नहीं होना। जो आपके अठारह चैप्टर हैं ये अठारह चैप्टर पूरी जवान पे आपके रट जाएंगे, ठीक है ना। तो क्या होगी रणनीति, बैच कब से प्रारंभ है? तो बैच का नाम है बच्चों शंखनाद। कुल पदों की संख्या है सात सौ नौ।
मैं आपको इसमें सारी जानकारी दे देता हूं। इस प्रकार से आप हमारे एसएच बनेंगे, ठीक है ना। तो चलो भाई आगे बताओ। हाँ, तो इस प्रकार से आप ये सिलेबस देखेंगे तो 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 मार्क्स के आपके वन बाई फोर्थ की निगेटिव मार्किंग है, है ना, वन बाई फोर्थ की निगेटिव मार्किंग है, जिसमें आपकी फॉरेस्ट्री का सिलेबस 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के आने वाले हैं, है ना। इसके बाद गणित और जीव विज्ञान, गणित के कुछ है ना चैप्टर है, परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, लासा मासा वगैरह, है ना, गणित की है, है ना, जो आपको राहुल सर पढ़ा देंगे। इसके बाद जीव विज्ञान मैंने इसको कंप्लीट कर दिया अपने बैच में। चलिए फिर कंप्यूटर के 15 क्वेश्चन 15 नंबर के, उत्तर प्रदेश स्पेशल के 20 क्वेश्चन 20 नंबर के हैं। ये आपके सिलेबस है। अगर इसको मैं सिलेबस को पूरा आपको अच्छे से बताऊं तो लगभग लगभग 15 चैप्टर हैं, है ना। 15 चैप्टर में से 3 चैप्टर इसके मिसिंग है जो आपके पेपर में आएंगे, जैसे राष्ट्रीय वन नीति, है ना, तो वन नीति वाला चैप्टर यहाँ पे नहीं है, लेकिन वो पेपर में आपके आएगा, है ना। तो राष्ट्रीय वन नीति जब हम समझेंगे तभी उसमें आरक्षित वन और संरक्षित वन समझ पाएंगे। तो कुछ 3 चैप्टर ऐसे हैं जो इसी के अंदर हैं, लेकिन अलग से हमको पढ़ने होते हैं, तो वो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा। टोटल 18 चैप्टर होंगे और बहुत बड़े बड़े चैप्टर नहीं होते हैं। अगर मैं देखूं तो 25 से 30 क्लास ली जाएगी तो फॉरेस्ट्री का सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा, 30 क्लास मैक्सिमम, है ना। और आप लोगों के लिए मैंने बहुत सारी सुविधाएं दे रखी हैं, बहुत सारी चीजें। इस बार मैं बिल्कुल है ना तैयारी के साथ आया हूं, ऐसा नहीं पहले बैच लॉन्च कर दिया और इसके बाद मैं आपकी प्रैक्टिस सीट बनवा रहा हूं, मॉक टेस्ट बनवा रहा हूं। इस बार पहले से ही मॉक टेस्ट और प्रैक्टिस सीट मैंने आपकी बनवा ली है, अभी मैं आपको सब कुछ दिखाऊंगा, है ना। तो राष्ट्रीय उद्यान एवं पक्षी विहार, और मैंने इसकी राष्ट्रीय उद्यान और पक्षी विहार की कल एक क्लास ले ली भी ली थी, है ना, एज ए डेमो, उसको पढ़ लीजिएगा ट्रिक के बेस पे। आरक्षित वन, संरक्षित वन, हाथी रिजर्व, टाइगर रिजर्व, पर्यावरण, है ना। बस वो जो पर्यावरण वाला टॉपिक है वो ज्यादा महत्वपूर्ण है, बाकी ये सारे एक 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 क्लास के होने वाले टॉपिक हैं। फिर इसके बाद मैथ की बात देखी जाए तो percentage, profit loss, SI, average, है ना, नंबर्स, एलसीएम, एचसीएफ, इसके बाद है ना माद मादिका बहुलक, लगभग 3 क्लास इसमें हो जाएंगी। और फिर ज्योमेट्री के जो है ना क्षेत्रफल वाली परिधि निकालना, ठीक है ना। और जीव विज्ञान की बात की जाए तो जीव विज्ञान के सारे टॉपिक मैं आपको पढ़ा चुका हूं, ठीक है ना। यानी पढ़ा चुका हूं मतलब क्या है सर, आप नया बैच लॉन्च कर रहे हैं क्या, है ना। बेटा मैं जो नया बैच लॉन्च कर रहा हूं वो वास्तव में हमारा जो पुराना वाला बैच है जिसको मैंने स्टार्ट नहीं किया था उसी बैच को ही रिलॉन्च कर रहा हूं। कोई नया बैच स्टार्ट करने का कोई तात्पर्य नहीं है, है ना, क्योंकि पढ़ाना उनको भी है। मैं चाहूं तो एक नया बैच स्टार्ट कर सकता हूं, दोनों को मर्ज करके चला सकता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि जब बैच स्टार्ट होने वाला हो तो आपके पास प्रैक्टिस सीट, मॉक टेस्ट और कुछ CLASSES पहले से ही हो, क्योंकि ये बैच मैं आपकी दिवाली के बाद स्टार्ट करने वाला हूं। तो आप आज, आज बैच खरीद लेंगे तो आपको जो भी CLASSES हो चुकी हैं वो सारी बैचेस में CLASSES आपकी मिल जाएंगी, तो उसका प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगर आप कहेंगे तो उसी CLASSES को फिर से मैं लाइव कर दूंगा, मैं खुद पढ़ा दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं हमारे लिए, ठीक है ना। क्योंकि विद्यार्थियों का फोन यहाँ पे फोन आ रहा था कि सर हमें पूरा रिकॉर्डेड बैच दे दीजिए, आपका जो फॉरेस्ट गार्ड का कोई रिकॉर्डेड बैच हो ताकि हमें मिल जाए और मैं उसको लगातार पढ़ता चला जाऊं, है ना। तो रिकॉर्डेड बैच मेरे पास कुछ है नहीं, क्योंकि पिछला जो फॉरेस्ट गार्ड का पेपर था, है ना, उसमें सिलेबस चेंज था और इस बार का सिलेबस थोड़ा सा अलग हो गया है, है ना। तो कोई रिकॉर्डेड बैच इसमें आएगा नहीं, प्रीवियस ईयर पेपर इसका कोई बना नहीं है क्योंकि इसी बार नया सिलेबस आया हुआ है, तो प्रीवियस ईयर पेपर का कोई मतलब नहीं रहेगा। तो अब देखेंगे तो ये है ना, फिर इसके बाद यूपी है और फिर इसके बाद क्या है, आपका कंप्यूटर है। तो शंखनाद बैच जो हम आपको लॉन्च कर रहे हैं, इसमें क्या क्या खास बात होगी, प्रतिदिन तीन घंटे क्लास होगी, डेढ़ घंटे की मैथ की और डेढ़ घंटे की फॉरेस्ट्री की क्लास होगी, क्योंकि बायोलॉजी की क्लास आपकी कंप्लीट हो चुकी है और उसके बाद आपकी कंप्यूटर की क्लास होगी डेढ़ घंटे की। दो से ढाई महीने में कोर्स समाप्त हो जाएगा, उसके पहले दो महीने में समाप्त हो जाएगा, लेकिन ढाई महीने मैंने एक्सटेंड कर दिया है। अगर मैं आपको प्रीवियस जो प्रैक्टिस सेट होगा उसको सॉल्व कराऊंगा तो वैलिडिटी टिल एग्जाम तक रहेगी। वैसे एक साल की वैलिडिटी देते हैं और एक साल में पेपर नहीं होता है तो आप कॉल करके वैलिडिटी को अपना बढ़वा लीजिएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। प्रैक्टिस शीट को प्रिंट कराने की सुविधा इस बार मैं आपको दे रहा हूं कि जो मैं आपको प्रैक्टिस शीट दूंगा उसको आप प्रिंट करा सकते हैं। प्रैक्टिस शीट में पूरे चैप्टर यहां पर आपके होंगे, देखेंगे चैप्टर नंबर वन जैसे राष्ट्रीय वन नीति, ये मैंने लगभग एक हजार क्वेश्चन मैंने पहले से ही बनवा रखे हैं और अगर आप यही एक हजार क्वेश्चन कर लेते हैं, है ना, विद एक्सप्लेनेशन जो मैं एक्सप्लेन करूंगा उसके साथ, तो मान के चलिए आपका पेपर निकल जाने वाला है। लेकिन बस इसी चीज को समझाने के लिए मैं पूरा बैच यहां पर आपको पढ़ाने वाला हूं। आप यहां पर देखेंगे, है ना, तो चैप्टर वाइज आपको यहां पर मिलेगा, है ना। वन्यजीव कार्य योजना ये भी आपको पढ़ना है, ठीक है, और राष्ट्रीय उद्यान आप यहां पर देखेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे तो ये पूरी शीट होगी बच्चों, ये पूरी शीट होगी, है ना, और आप इसको प्रिंट आउट इसका निकलवाएंगे। आप क्या कर लेंगे बच्चों, इसका प्रिंट आउट निकलवाएंगे, है ना। जैसे भारतीय अर्थव्यवस्था में वनों का योगदान की लीसा किस वृक्ष से प्राप्त होता है, इमारती लकड़ी प्राप्त होने वाले वृक्ष में कौन सा नहीं है, है ना। तो इस प्रकार से ये पूरी शीट आपको मिल जाएगी। बस ये शीट किसी को शेयर मत कीजिएगा, बेचिएगा नहीं, है ना। तो पूरी शीट यहाँ पर आपको मिल जाएगी, डाउनलोड कर लीजिएगा, है ना, और प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। और मैं वन बाय वन करके संडे को इसको सॉल्व करवाऊंगा, एक एक चैप्टर पढ़ा के इसको सॉल्व कराया जाएगा। फिर इसके बाद रविवार को इसका प्रैक्टिस पेपर सोल्यूशन हो जाएगा। फिर एक आपका एक पेड ग्रुप बना दिया जाएगा, सभी लोग उस पेड ग्रुप में ऐड हो जाएंगे, ठीक है ना। और आप अगर हम लोग एप्लीकेशन की बात करें तो SSG GURUKUL के एप्लीकेशन में आप किसी भी क्लास को कितनी भी बार देख सकते हैं। अगर आप लाइव क्लास नहीं ले पाते हैं तो रिकॉर्डेड देख सकते हैं। इंटरनेट नहीं है तो कहीं पर आप डाउनलोड कर लीजिए वीडियो को और जितनी बार चाहे उतनी बार देखिए। डाउनलोड जो वीडियो होते हैं वो परीक्षा तक रहते हैं। और इसके बाद आपका मॉक टेस्ट होगा, आपका जब मैं मॉक लूंगा तो उसमें रैंक भी आपको पता चलेगी कि कितने बच्चों में आपकी कितनी रैंक है। फिर इसके बाद ये है आपका, है ना, कौन सा बैच, शंखनाद बैच, जो कि स्टार्ट कर रहे हैं हमें चार नवंबर से, जो कि स्टार्ट कर रहे हैं चार नवंबर से। ये बैच लेते ही आपको बायोलॉजी के पूरे वीडियो मिल जाएंगे, है ना, कंप्यूटर की आपकी तेरह CLASSES मिल जाएंगी, है ना, एमएस ऑफिस को छोड़कर बाकी सारे टॉपिक मिल जाएंगे इसके बाद। क्यों, और यूपी स्पेशल मैं आपको लाइव पढ़ा दूंगा। इसके बाद जो आपका फॉरेस्ट्री वाला सिलेबस है वो मैं आपका चार नवंबर से स्टार्ट करूंगा। वैसे एक क्लास मैंने ली थी नेशनल पार्क की एक घंटे की, तो उसको आप पढ़ लीजिएगा। तो बिल्कुल ये पूरी तरीके से नया बैच होगा, इसमें सारी CLASSES फिर से मैं लाइव लेने वाला हूं, है ना। तो जो शंखनाद बैच है इसको जरूर ज्वाइन कीजिए। फिर एक हजार प्लस प्रैक्टिस एमसीक्यूज मैं दे दूंगा बेस्ड ऑन new syllabus. चार नवंबर से स्टार्ट है। दस ऑनलाइन मॉक टेस्ट आपको फुल लेंथ के मिल जाएंगे। ये मॉक टेस्ट मैं आपको अपडेटेड दूंगा, है ना। जैसे आप बैच परचेस करेंगे तो EXAM DATE आते ही, जिस दिन EXAM DATE जारी होगी उस दिन मैं दस मॉक टेस्ट आपको दे दूंगा अपडेटेड उसी के अकॉर्डिंग, ठीक है ना।
इस बैच की फीस पांच नौ सौ निन्यानवे रुपए थी, पांच सौ निन्यानवे रुपए कर दी, लेकिन अभी इसमें दिवाली ऑफर फिर से जोड़ दीजिए, तो दिवाली ऑफर में इस बैच की फीस मैंने कर दी है मात्र फोर डबल नाइन। कितनी कर दी है? फोर डबल नाइन, है ना। अब भी ज्यादा है तो चलो कोई बात नहीं, काट दिया, कर दिया थ्री डबल नाइन, बस कोई समस्या। तो अभी अगर आप ये बैच लेते हैं चार नवंबर से पहले, अभी आप ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, अभी आप ले लेंगे तो जल्दी जल्दी पढ़ लेंगे, तो जितनी CLASSES उसमें हो चुकी हैं उसको फटाफट से पढ़ तो लेंगे कम से कम आप, है ना। तो नौ सौ निन्यानवे से काट के पांच सौ निन्यानवे से काट के चार सौ निन्यानवे से काट के तीन सौ निन्यानवे रुपए फीस कर दी है। अब इससे कम फीस नहीं हो पाएगी, आप जानते हैं, है ना। और बेहतर तरीके से तैयारी करने के लिए SSG GURUKUL जाना जाता है। और आप हमसे वादा करेंगे कि जो सिलेक्शन वाली फोटोज है यहाँ पर बच्चों की, उसमें से अब आपकी भी मैं सिलेक्शन वाली फोटो लगाऊंगा, इस बात का वादा करके आप जल्दी से जाइए, है ना। और जो विद्यार्थी करते हैं सर बैच के बारे में बता दीजिए, बैच के बारे में बता दीजिए कब आएगा, तो भाई फॉरेस्ट गार्ड का बैच मैं ले आया हूं। मंडी सचिव का जब आपका क्या हो जाएगा, पेट का कट ऑफ आ जाएगा तो मैं ले आऊंगा। आप जाइए फटाफट से बैच एंजॉय कीजिए SSG GURUKUL के एप्लीकेशन पर। कोई भी दिक्कत हो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, जो नंबर दिए गए इस पे कॉल कर देंगे तो मैम आपको है ना सारी चीजें बता देंगी, है ना, जो भी आप पूछेंगे। और बाकी कोई डाउट हो तो इस पर आप व्हाट्सएप कर देंगे तो वो हमारे पास शेयर हो जाएगा ग्रुप पे, तो मैं आपकी समस्या का समाधान कर दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।